चलिए ध्यान दीजिए, हम लोग ट्वेल्थ के बेसिक मैथमेटिक्स के अंतर्गत Trigonometry पढ़ रहे थे। क्या पढ़ रहे थे? Trigonometry, त्रिकोणमिति, त्रिकोणमिति। प्रीवियस क्लास में हम हम लोग ग्राफ ऑफ ट्रिगोनोमेट्रिकल फंक्शन की चर्चा कर चुके थे। किसकी चर्चा? ग्राफ ऑफ ट्रिगोनोमेट्रिकल फंक्शन, त्रिकोणमितीय फलन के आलेख की चर्चा हम लोग कर चुके थे। जितने भी ट्रिगोनोमेट्रिकल फंक्शन थे, चाहे वो sine function, cos function, tan function, cosine, sec, है ना, कॉट, सभी फंक्शन का प्रॉपर मैंने आपको ग्राफ बताया, उसका डोमेन बताया, रेंज बताया, पीरियड बताया। वो ट्रिगोनोमेट्रिकल फंक्शन किस क्वाड्रेंट में पॉजिटिव हो रहा है, किस क्वाड्रेंट में निगेटिव हो रहा है, किस क्वाड्रेंट में इंक्रीज कर रहा है, किस क्वाड्रेंट में डिक्रीज कर रहा है, ये सब की जानकारी हम लोग प्रीवियस क्लास में आपको दे चुके हैं, राइट। और उस चीजों को अच्छे से ध्यान में रखिएगा, वो आगे भी आपको काम देगी। आज हम लोग पढ़ेंगे trigonometrical functions of compound angle, संयुक्त कोणों के त्रिकोणमितीय फलन। संयुक्त कोण में जैसे sine A plus B, cos A plus B, tan A plus B, है ना, cot A plus B, tan A minus B, ये सब के फॉर्मूला को हम लोग पढ़ेंगे। क्लियर? चलिए, तो आज हेडिंग आप लोग लगा सकते हैं trigonometric function, trigonometric, trigonometric functions, trigonometric functions of compound angle, trigonometric functions of compound angle, है ना। हिंदी में इसको आप लोग बोल सकते हैं संयुक्त कोणों के, कंपाउंड मतलब होता है क्या? संयुक्त कोणों के, संयुक्त कोणों के त्रिकोणमितीय, संयुक्त कोणों के त्रिकोणमितीय फलन, संयुक्त कोणों के त्रिकोणमितीय फलन, ट्रिगोनोमेट्रिक फंक्शंस ऑफ क्या? कंपाउंड एंगल्स, संयुक्त कोणों के त्रिकोणमितीय, trigonometric functions of compound angle, संयुक्त कोणों के त्रिकोणमितीय फलन। देखिए, सबसे पहले आप ये भी समझ सकते हैं कंपाउंड एंगल किसको कहते हैं, संयुक्त कोण क्या है। तो the algebraic sum of two और more than two angles are called compound angles. दो या दो से अधिक कोणों के बीच गणितीय योग को हम लोग क्या बोलते हैं? संयुक्त। कोई दिक्कत बहुत बड़ी बात नहीं है। जैसे मैं आपको फिगर से समझाने का प्रयास करता हूं कि मान लिया जाए ये एंगल ए है और ये एंगल कितना है, बी है। असर ज्यादा कम हो गया चाहिए।
तो मान लेते हैं यहाँ पर हम लोग नाम तो कुछ भी दे सकते हैं, ये एंगल मान लेते हैं कितना है ए और ये एंगल कितना है बी। ये पूरा एंगल यहाँ से यहाँ क्या कहलाएगा बताओ, तुम भी बताओ, ए प्लस क्या कहलाएगा, कहलाएगा या नहीं कहलाएगा? अगर कभी मैं इस प्रकार से कहूं कि अगर ये पूरा एंगल, ये पूरा एंगल को ही मानते हम लोग कितना ए, और ये एंगल, ये एंगल जो है उसको हम लोग मान लेते हैं कितना बी, तब बताओ तुम ये एंगल कितना कहलाएगा, ए माइनस बी कहलाएगा। है? अब देखिए भाई बेसिक के रूप में तीन गो फार्मूला मैं ऐसे ही लिख रहा हूं, ऐसा नहीं कि उसका प्रूफ नहीं है, उसका भी प्रूफ है, ज्योमेट्रिकल प्रूफ उसका हम दे सकते हैं, लेकिन उसको प्रूफ करेंगे तो बहुत टाइम आपका स्किल हो जाएगा। आ, तो हम लोग क्या करेंगे, वो तीन गो फार्मूला को बेसिक तौर पर लिखेंगे, बाकी जितने भी फार्मूला लिखेंगे सबको उसी के आधार पर प्रूफ करके लिखेंगे। सबसे पहला इसमें जो फार्मूला आपका जो होता है साइन ए प्लस बी का, ध्यान दीजिएगा, साइन ए प्लस बी का जो फार्मूला हम लोग पढ़ते हैं वो साइन ए इंटू कितना कॉस बी और प्लस कॉस ए इंटू कितना साइन बी। कितने लोगों को ये आता था? चलिए बहुत बढ़िया। यही चीज अगर माइनस में हम लोग करेंगे साइन ए माइनस बी, तो कुछ नहीं है, जहां पर प्लस है वहां पे माइनस हो जाएगा, ये हो जाएगा साइन ए इंटू कितना कॉस बी और माइनस कितना कॉस ए इंटू कितना साइन बी। कोई दिक्कत? दूसरा फॉर्मूला देखिए हम लोग इसमें पढ़ते हैं, दूसरा दूसरा कॉस का पढ़ते हैं, कॉस ए प्लस बी का। अब कॉस में कहानी क्या है, इसका फॉर्मूला जो होता है कॉस ए इंटू कितना कॉस बी, इसमें प्लस रहता तो यहाँ पे माइनस होता है, जबकि जबकि साइन में ऐसी बात नहीं है। क्या साइन में ऐसी बात है? साइन में प्लस था तो प्लस हुआ था, माइनस है तो माइनस, लेकिन कॉस में प्लस रहेगा तो माइनस और माइनस रहेगा तो plus. Cos A minus B का जो फॉर्मूला होता है वो होता है कॉस ए इंटू कितना कॉस बी और प्लस यहाँ पर साइन ए इंटू कितना साइन बी। क्लियर? और तीसरा जो मैं सीरीज आपको बताने जा रहा हूं वो टेन का, किसका बाबू? टेन का। टेन का सीरीज जो है देखिए टेन का, तीसरा हम लोग टेन का, ये टेन कितना हो गया A plus B. Tan A plus B का जो फॉर्मूला होता है वो हमारा होता है टेन ए और प्लस कितना tan B upon upon one minus tan A into कितना टेन बी। और यही चीज अगर माइनस का करेंगे टेन ए माइनस बी का, टेन ए माइनस बी का।
तो जहाँ पर प्लस था वहाँ माइनस हो जाएगा, जहाँ पर माइनस है वहाँ पे प्लस, मतलब हो जाएगा टेन ए और माइनस कितना? टेन बी अपॉन है ना वन प्लस यहाँ पर टेन ए और इंटू कितना? टेन बी। कोई दिक्कत? ये तीन गो फार्मूला जो मैंने आपको लिखाया हूँ वो बेसिक के तौर पे लिखाया हूँ, बाकी जो भी फार्मूला हम लिखेंगे हम ड्राइव करके लिखेंगे इसी तीनों के मदद से। चलिए तो इसको लिख लीजिए। ऐसा नहीं कि इस तीनों फार्मूला का कोई ड्राइवेशन नहीं है, इसका भी ड्राइवेशन है, है ना, ज्योमेट्रिकल ड्राइवेशन है, उसको कर सकते हैं हम लोग, ऐसा नहीं कि नहीं कर सकते, लेकिन परेशानी आपको ज्यादा होगी। लिख लीजिए साइन ए प्लस बी का, साइन ए माइनस बी का, cos A plus B, cos A minus B, tan A plus B, tan A minus B. लिख लिया? कुछ लोग इसी फार्मूला को डायरेक्ट भी हम लोग कर देते हैं, जैसे यहाँ माइनस लगा देगा, यहाँ माइनस लगा, मतलब प्लस है तो प्लस यूज कर लीजिए, माइनस है तो दो बार लिखने से क्या करता है वो बच जाता है। इसमें भी उल्टा लगा देगा, यहाँ पर प्लस माइनस और यहाँ पर लगाएगा माइनस प्लस, मतलब प्लस है तो माइनस यूज होगा, माइनस है तो प्लस, दो बार ना लिख के। तीनों फार्मूला लिख लिए। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। अब जितने भी हम लोग फार्मूला लिखेंगे सभी का मैं ड्राइवेशन दूँगा। ऊपर करें इसको। चलिए चौथा फार्मूला हम लोग लिखने जा रहे हैं, ध्यान दीजिए।
चौथा देखिए, अगर कॉट ए प्लस बी की फॉर्मूला की बात करें, इसको हम लोग निकाल सकते हैं। ये कैसे सर? कॉट का रेसिप्रोकल क्या होता है? टेन। अरे हम लोग कॉट ए प्लस बी को वन बटे हम लोग क्या लिख सकते हैं? टेन ए प्लस बी। और टेन ए प्लस बी का भी फॉर्मूला हम लोग पढ़े थे। पढ़े थे? क्या पढ़े हैं? पढ़े हैं टेन ए और प्लस कितना? टेन बी और अपॉन वन माइनस यहाँ पर टेन ए और इंटू कितना? टेन बी। यही पर है ना? मेन बटा कौन है? ये। अब ये चीजें क्या होगी? ऊपर जाएगी। ये आ जाएगा वन माइनस यहाँ पर टेन ए इंटू कितना? टेन बी और अपॉन है ना टेन ए और प्लस कितना? टेन बी। होगा या नहीं होगा? बोलो। हम फार्मूला किसका निकालने जा रहे हैं? कॉट का। रिजल्ट किसमें आया? टेन में। क्या इस टेन को पुनः कॉट में हम कन्वर्ट नहीं कर सकते हैं? कर सकते हैं। देखिए पुनः इस टेन को कॉट में कन्वर्ट करने के लिए हम लोग लिखेंगे, क्या लिखेंगे? वन माइनस वन बटे कितना? कॉट ए और वन बटे कितना? Cot B. Clear? Upon one बटे कितना? कॉट ए और प्लस वन बटे कितना? कॉट बी। करेंगे या नहीं करेंगे? कर सकते हैं ऐसा ना। अब हम लोग क्या करेंगे, क्योंकि टेन का उल्टा कॉट होता, अब एलसीएम लीजिए। अगर एलसीएम मैं लूंगा तो क्या आ जाएगा? यहां पर आ जाएगा कॉट ए इंटू कितना? Cot B, cot A into cot B. यहां पर हो जाएगा कितना? कॉट ए इंटू कितना? कॉट बी माइनस कितना? वन, माइनस कितना? वन। नीचे भी एलसीएम लेते हैं हम लोग, तो हो जाएगा कितना? कॉट ए और इंटू कितना? Cot B, cot A into कितना? कॉट बी, और इधर हो जाएगा कितना? कॉट बी आप प्लस कितना? कॉट ए। क्या चीजें समझ में आ रही है? अब देखो यहां पर ये cot A into cot B क्या हो गया? कैंसिल। क्या रिजल्ट मेरा आ गया बताओ? क्या रिजल्ट आ गया? रिजल्ट मेरा आ गया कॉट ए इंटू कितना? कॉट बी माइनस कितना? वन और अपॉन कितना? कॉट बी और प्लस कितना? कॉट ए आ गया। तो फाइनल मेरा रिजल्ट देखिए यहाँ पे आ गया कि कॉट ए प्लस बी बराबर कॉट ए प्लस बी बराबर, यहाँ पर रिजल्ट आ गया कॉट ए इंटू कितना? Cot B minus one upon यहाँ पर हो गया कितना? कॉट बी प्लस कितना? Cot A, cot B plus cot A. कोई दिक्कत? नोट कीजिए। मैं पहले ही आपको बोला मात्र तीन फार्मूला मैंने डायरेक्ट लिखा, बाकी जो भी फार्मूला लिखूंगा सभी का ड्राइवेशन के साथ लिखूंगा ताकि आप चीजों को अच्छे से समझ पाए।
हो गया। कुछ नहीं है कॉट ए प्लस बी का फॉर्मूला हमको निकालना था। मैंने कॉट ए प्लस बी को वन बटे tan A plus B लिख दिए, ठीक है? टेन ए प्लस बी का पहले जो फॉर्मूला पढ़े थे उसको लिख दिया, फिर टेन को मैंने किसमें कन्वर्ट कर दिया? कॉट में। वो फॉर्मूला मेरा जनरेट हो गया, कॉट ए प्लस बी का फॉर्मूला कॉट के रूप में, है ना? कॉट ए प्लस बी का फॉर्मूला कॉट के रूप में हमको जनरेट हो गया। सिमिलरली, सिमिलरली मतलब क्या होता है? उसी प्रकार से। सिमिलरली मतलब याद कीजिए टेन ए प्लस बी का जो फॉर्मूला लिखे थे tan A plus tan B बटे one minus tan A into tan B, और जब टेन ए माइनस बी का लिखे थे तो प्लस के जगह पे माइनस हो गया था, माइनस के जगह पे, ठीक उसी प्रकार से जब हम लोग कॉट ए माइनस बी का फॉर्मूला लिखेंगे, कॉट ए माइनस बी का, तो कितना हो जाएगा? हो जाएगा कॉट ए इंटू कितना? कॉट बी, और प्लस कितना? वन अपॉन माइनस था तो प्लस हो गया ना, अब ये प्लस है तो क्या हो जाएगा? माइनस, कॉट बी माइनस कितना? Cot A, cot B minus cot A. तो आप कॉट ए प्लस बी और कॉट ए माइनस बी के फॉर्मूला को जान लिए। आगे बढ़े।
चलिए, चौथा फॉर्मूला, चूँकि इसलिए चौथा हम रखें कि दोनों एक ही प्रकार के हैं, सिर्फ़ प्लस माइनस का अंतर है। सही है भाई? चलिए, आगे हम लोग फॉर्मूला पढ़ते हैं, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है और हर जगह आपको यूज़ होता है। लिख लिया था ऊपर? सभी विद्यार्थी लिख लिया ना? नहीं लिख पाएगा तो बोलेगा। हम लिखेगा तो भी लिख ही नहीं पाएगा तो हमारा लिखने का क्या फिर औचित्य रहेगा। अच्छा देखो सिक्स नंबर फाइव होगा? अच्छा चलो फाइव नंबर हम लोग साइन ए प्लस बी ध्यान देगा sine A plus B into sine A minus B का फॉर्मूला निकालने जा रहे हैं, क्या आएगा? ध्यान देगा साइन ए प्लस बी और साइन ए माइनस बी। मैं अभी साइन ए प्लस बी का फॉर्मूला आपको पढ़ाया था, क्या? साइन ए इंटू कितना? Cos B plus cos A into कितना? साइन बी। ये पढ़े थे? और साइन ए माइनस बी का क्या पढ़े थे? साइन ए माइनस बी का साइन ए इंटू कितना? Cos B minus cos A और इंटू कितना? साइन बी इंटू कितना? साइन बी। कोई दिक्कत? बोलिए। नहीं ना? अब आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा। थोड़ा सा ध्यान दीजिए आप लोग। इस पूरे टर्म को मैं ए मानता हूँ और इसको बी मानता हूँ। इसको ए माने मैंने साइन इंटू कॉस बी को और कॉस इंटू साइन बी को बी। ये ए प्लस बी और ए माइनस बी का फॉर्म है। देखो, गौर से देखो, है। तो बचपन में हम लोग एक फॉर्मूला पढ़े हैं, ए प्लस बी और ए माइनस बी बराबर A square minus B square. A square मतलब ये पूरे पर स्क्वायर, मतलब यहाँ पर हो जाएगा कितना? साइन ए इंटू कितना? कॉस बी का स्क्वायर माइनस यहाँ पर हो जाएगा कॉस ए इंटू कितना? साइन बी का कितना? स्क्वायर। होगा या नहीं? स्क्वायर मतलब इस पर भी स्क्वायर आएगा और इस पर भी आएगा, मतलब यहाँ पर हो जाएगा कितना? साइन स्क्वायर ए इंटू कितना? कॉस स्क्वायर बी माइनस यहाँ पर कॉस स्क्वायर ए इंटू कितना? साइन स्क्वायर बी होगा। आगे बढ़िए, अब देखिए ये जो मेरा टर्म जो आ रहा है साइन और कॉस दोनों के स्क्वायर में आ रहा है। मैं ये चाहूँगा कि किसी एक के स्क्वायर में कर दूँ।
और ऑब्वियसली अगर साइन का फॉर्मूला है तो हम चाहेंगे कि साइन में कन्वर्ट कर दे। तो क्या ये कॉस स्क्वायर बी को साइन में लिख सकते हैं? क्या लिख सकते हैं? One minus sine square B लिख सकते हैं। ठीक उसी प्रकार से इस कॉस स्क्वायर ए को one minus sine square A तो टोटल चीज़ें ये कन्वर्ट हो जाएगी किसमें? साइन में। यहाँ पर हो जाएगा कितना? साइन स्क्वायर ए, इसको वन माइनस क्या आप लोग लिख दिए? Sine square B, right? Minus इसको लिख दिए वन माइनस कितना? साइन स्क्वायर ए, और यहाँ पर हो गया कितना? साइन स्क्वायर बी। कोई भी दिक्कत है तो बोलिए। अब ऐसा क्या हुआ कि इससे सिर्फ़ साइन में कन्वर्ट हो गया। ब्रैकेट को तोड़िए, ये हो जाएगा साइन स्क्वायर ए माइनस, ये हो गया साइन स्क्वायर ए इंटू कितना? साइन स्क्वायर बी, सही है? माइनस यहाँ पर हो जाएगा साइन स्क्वायर बी और माइनस माइनस प्लस हो जाएगा साइन स्क्वायर ए और इंटू साइन स्क्वायर कितना? बी। ये दोनों कैंसिल होगा? बोलिए, होगा या नहीं होगा? चलिए होगा, सहमत हैं आप लोग। फार्मूला मेरा आ गया किसमें? साइन स्क्वायर ए और माइनस साइन स्क्वायर किसमें? B. Sine square A minus कितना? साइन स्क्वायर बी आ गया। अब कोई बच्चा कहेगा कि नहीं सर, हम चाहते हैं कि साइन ए प्लस बी और साइन ए माइनस बी का फॉर्मूला कॉस में आए, तो जो यहाँ पर हम लोग कॉस को चेंज किए थे वो साइन को ही चेंज कर लेते। चलिए वहाँ पर नहीं भी चेंज कर पाए तो यही चेंज कर लीजिए, नहीं कर सकते, यहाँ भी चेंज कर सकते, इसको लिख सकते हैं वन माइनस कितना? कॉस स्क्वायर ए, और वन माइनस कितना? कॉस स्क्वायर बी लिख सकते हैं। ब्रैकेट को तोड़ेंगे, ब्रैकेट तोड़ेंगे तो वन माइनस ये cos square A minus one और प्लस कितना? कॉस स्क्वायर बी। वन से वन क्या हो गया? हो गया कितना? कॉस स्क्वायर बी और माइनस कॉस स्क्वायर ए। मतलब आप ये सोचिए प्लस, सही है सही है सही है, मतलब आपको sine A plus B, sine A plus B into sine A minus B का दो फार्मूला प्राप्त हो। अगर आपसे कोई कहे कि साइन में सिर्फ़ बताओ रे भाई, तो sine square A minus sine square B. अगर कहेगा कॉस में बताओ भाई, तो cos square B minus cos square A. कोई दिक्कत? देखिए मैं चाहूँ तो डायरेक्ट आपको फार्मूला भी लिख सकूँ, लेकिन वो तो बुक में भी आपको लिखा हुआ मिल जाएगा। कैसे फार्मूला आया ये चीजों को बताना हमको, नोट कर लीजिए। समझ में आ गई? अब इसी पर एक सिमिलरली होगा, एक ठो निकाल के बता देंगे, दूसरा उसी पर मैं लिख दूँगा, समझ गए ना?
आज महाशिवरात्रि है, है ना, बाबा भोला का दिन है। सबसे ज्यादा इस कलयुग में भाई बाबे भोला का पूजा होता है। क्या होता है मालूम है? हैं? क्या मालूम है? हाँ, हाँ, हाँ। गरम दिमाग के आदमी है, है ना। देखता घर परिवार में भी जो गरम दिमाग के आदमी रहता है ओकरा से लोग दूरे रहता है। सनक गेलखुन तो हो गलो कहानी खत्म, है ना। एक बार हाथ रखथुन भस्म। हो गया। बढ़े आगे, बोलो।
जिस प्रकार से आप लोग साइन ए प्लस बी और into sine A minus B का फॉर्मूला निकाले हैं, उसी प्रकार से आप लोग कॉस ए प्लस बी और कॉस ए माइनस बी का भी फॉर्मूला निकाल सकते हैं। नहीं होगा तो घर पे आप लोग निकाल के देख लीजिएगा कि उतना आता है कि नहीं आता। अगर कॉस ए प्लस बी और into cos A minus B का फॉर्मूला निकालेंगे, इसका फॉर्मूला आ जाता है कॉस स्क्वायर ए और माइनस साइन स्क्वायर बी, या है ना कॉस स्क्वायर बी और माइनस साइन स्क्वायर ए या साइन स्क्वायर ए। यही फॉर्मूला होता है कॉस ए प्लस बी और कॉस ए माइनस। हेलो, बढ़े आगे। तो हम लोग sine A plus B into sine A minus B, उसी प्रकार से cos A plus B into cos A minus B का फॉर्मूला जान लिए। छठा होगा आगे, चलिए सिक्स नंबर। आप देखिए sine A plus sine A plus B और प्लस सी का फॉर्मूला क्या होगा। हालांकि इसकी यूज बहुत कम आती है, लेकिन फिर भी हम लोग सीख लेंगे। Sine A plus B plus C का है ना, साइन, हेलो, हाँ।
Sine A plus B plus कितना? सी का। क्लियर? याद कीजिए हम लोग पहले सीखते हैं ए प्लस बी का होल स्क्वायर, के बाद सीखते हैं A plus B plus C का होल स्क्वायर। उसी प्रकार से सबसे पहले साइन ए प्लस बी का फॉर्मूला हम लोग सीखे, उसके बाद सीख रहे हैं sine A plus B plus C का। क्लियर? हम लोग इसके लिए करते क्या है कि इसको हम लोग ऐसे लिख देते हैं sine A plus B, sine A plus B और प्लस कितना सी, ऐसा लिख दें, या A plus B plus C. अब इसको मैं ए मान लूंगा, इसको क्या मान लूंगा? बी। तो फार्मूला अभी जस्ट पढ़े थे हम लोग, क्या पढ़े थे? साइन ए, ए के जगह पर क्या है? A plus B into cos B, B के जगह पर सी, सही है। आगे बढ़िए, प्लस कॉस ए, ए के जगह पर भूलना नहीं है, और बी के जगह पर, इसको समझने में किसी बच्चे को परेशानी, मैंने इस पूरे को, मैंने इस पूरे को क्या माना? ए, इसको क्या माना? साइन ए प्लस बी बराबर sine A into cos B plus cos A into, फर्क यही है कि ए के जगह पर ए प्लस बी है और बी के जगह पर सी है। चलिए थोड़ा सा और आगे ऑपरेट करते हैं, देखिए फॉर्मूला खुद जनरेट हो जाएगी, हम कुछ ना करेंगे। साइन ए प्लस बी का फिर फॉर्मूला लगाओ, क्या लगाओगे बोलो? साइन ए इंटू कितना? Cos B plus cos A into sine B into में क्या होगा? Cos C plus cos A plus B का फॉर्मूला लगाओ, जानता है तुम लोग, cos A into cos B minus sine A into sine B, सही लगाए हैं, और पूरे पर इंटू में क्या है? साइन सी। अगला स्टेप अब क्या करना है? गुना करना। क्या करना है? गुना करना है। गुना करो, क्या रिजल्ट आएगा? गुना करके देखो, रिजल्ट आएगा हमारा sine A into cos B into cos C. Cos C क्या कोई गड़बड़ है तो बोल, ठीक है, कंफ्यूज मत हो, फ्यूज की क्षमता को बढ़ा ले, पांच एम्पियर से दस एम्पियर कर लो। फिजिक्स में पढ़ा होगा फ्यूज की क्षमता, है ना, विद्युत धारा का वह मान जितना से अधिक होने पर फ्यूज गल जाती है, उसको फ्यूज की क्षमता कहते हैं। प्रत्येक फ्यूज की क्षमता होती है। पांच एम्पियर का फ्यूज अगर है, पांच एम्पियर से ज्यादा का करंट बहेगा तो उड़ जाएगा वो।
है ना? तो उसी प्रकार से बढ़ा लो। चलो आगे देखो, इसको गुना करेंगे तो क्या हो जाएगा? कॉस ए इंटू कितना? साइन बी इंटू कितना? कॉस सी। आगे इसको गुना करो, क्या हो जाएगा? कॉस ए इंटू कितना? कॉस बी इंटू कितना? साइन सी, और माइनस हो जाएगा साइन ए इंटू कितना? साइन बी और इंटू कितना? साइन सी। कोई दिक्कत? अब आप लोगों को लग रहा होगा बाप बड़ा इतना बड़ा फॉर्मूला आ गया, इसको याद सर कैसे रखेंगे, कैसे याद रखेंगे? अब ऊपर तुम दे, मत देखो, यहाँ देखो नीचे क्या सोल्यूशन। मैं कह रहा हूं इसको याद रखने का तरीका मैं आपको बता रहा हूं, अकबकाओ नहीं जाने, उसके बाद तुम मिला लेना। मैं तो इतना ये क्या किया, एक एक स्टेप को करके लाया। अब आपको कह देगा sine A plus B plus C के फॉर्मूला को लिखिए, देखो हम लिखने का तरीका बताते हैं, फिर मिला लेना कि वही चीज आ रहा है कि नहीं। हम लोग को लिखना है किसकी formula, sine A plus B plus C की। इसमें कितने एंगल है, कितने एंगल है? तीन एंगल है। सवाल है कि किसका साइन आएगा, किसका कॉस आएगा, कौन से टर्म में, यही सवाल है ना। इसमें तीन एंगल है, ए बी सी। सबसे पहला प्रत्येक एंगल का साइन पॉजिटिव में लिख दो, प्रत्येक एंगल का साइन, साइन ए लिखे, उसके बाद, उसके बाद साइन बी लिखो और उसके बाद साइन सी लिखो। प्रत्येक का पॉजिटिव लिख दिया, अरे लिख दिया, और पर, उसके बाद तीनों का प्रोडक्ट घटा दो, sine A into sine B into sine C. ये चीज आया करने आपको, ऐसा कोई जरूर नहीं कि छोड़ के लिखना है, बगल बगल भी लिख देगा तो कोई दिक्कत नहीं है। Sine A plus B plus C का फॉर्मूला लिखना है, क्या करेंगे? Sine A plus sine B plus sine C minus sine A into sine B into sine C. प्रत्येक में दो दो एंगल बच रहा है, पहला में क्या बच रहा है? दो एंगल बी और सी। दूसरा में क्या बच रहा है? ए और सी। तीसरा में ए और बी, यही ना बच रहा है, तो कॉस वाला भर दो। वो किसका वाला? कॉस वाला। किसका वाला भरेगा? Cos B into cos A into cos C. अच्छा, इधर आता इधर आता कोई दिक्कत हो जाता इंटू में, थोड़ा अच्छा लगता है इसलिए उस तरह से लिख। आ यहां पर किसका भरेगा? कॉस ए इंटू, लिखने आ गया, अपने से लिख के ट्राई कर लेना, देख के मत उतारना, और उसके बाद मिला लेना कि लिखने आया कि समझ में आया कुछ। कितना कोई चीज बड़ा होता है उसको बताने का तरीका होना चाहिए। एक मिनट में इसको याद हो गया, हो गया ना। ऐसे लगता कॉस था, साइन था, कॉस था, साइन, करे चला जाता।
चलो जल्दी से इसको राइट डाउन करेंगे। मैं अभी भी बोल रहा हूं कि बहुत कम यूज होता है, लेकिन ऐसा नहीं कि यूज नहीं होता है, कहीं कहीं यूज हो जाता है, तो हम उसको याद रखेंगे। चलो जल्दी करो, आधा लोग भाग गया, बाबा बोला के बाराती चल गया लगता है, अगर बाद में समझ में आएगा। कह रहा था सर महाशिवरात्रि है, सब जगह छुट्टी रहता है सर, आप छुट्टी काहे ना दिए? हम कल हमारे यहाँ छुट्टी नहीं रहती। और कुछ बोलना है तो बोलो आगे। अरे पूजा पाठ कर लिए हो गया, अब दिन भर थोड़ा तू पूजा करे तो, तो फिर तो पुजारी बन जाएगा। <laughs> हो गया। अरे आगे। क्या जी, समझ में आ रही है? चलिए। अब जिस प्रकार से sine A plus B plus C का फार्मूला हुआ तो cos A plus B plus C का भी होगा। होगा ना भाई? है? बोलो। देखो, सातवां। अगर हमको cos A plus B plus C का लिखना है, बाकी अगर निकालना हो तो इसी मेथड से निकालेंगे। इसको भी लिख देंगे cos A plus B एक साथ, आप प्लस सी। फिर cos A plus cos B का जो फॉर्मूला होता है वो लगाएँगे, cos A into cos B minus sine into sine B। फिर आगे तोड़ेंगे उसको, रिज़ल्ट आएगी। अब रिज़ल्ट क्या आएगी ये देखो। साइड में हम लोग पहले क्या किए थे? Sine A plus sine B plus sine C, अब माइनस तीनों का प्रोडक्ट। इसमें क्या करेंगे, कॉस में तीनों का प्रोडक्ट पहले लिख देंगे, तीनों का प्रोडक्ट मतलब ये पॉजिटिव हो जाता है, cos A into cos B into cos C. उसके बाद तीनों का सिंगल एंगल घटाएँगे, घटाएँगे क्या, कॉस ए। उसके बाद क्या घटाएँगे, उसके बाद क्या घटाएँगे, कॉस बी, और उसके बाद क्या घटाएँगे, कॉस सी। अब इसमें जो बाकी दो दो गो एंगल घटाने के लिए बच गया है वो साइन का जाएगा। उसमें जो बचा था किसका गया था, अब ये किसका जाएगा, साइन का। तो यहाँ पर हो जाएगा sine B into sine C, यहाँ पर हो जाएगा साइन ए इंटू साइन सी होगा, यहाँ पर हो जाएगा sine A into sine B. समझ में आ गया? कोई दिक्कत किसी विद्यार्थी को तो बोलो, नहीं ना? लिख लोगे अपने से? चलिए, क्योंकि इसको रट्टा मारोगे तो नहीं मराएगा रट्टा, वो भूल जाओगे। इसको थोड़ा सा हम लोग ट्रिक से ही ध्यान में रख सकते हैं। आठवां एक फॉर्मूला होता है tan A plus B plus C का, इसको भी हम लोग उसी प्रकार से निकाल सकते हैं। अगर निकालना चाहेंगे तो कैसे निकाल सकते हैं? पहले tan A plus B plus C, tan A plus B का वैसे लगा के इसका फॉर्मूला जो आपको आएगा वो आएगा tan A plus tan B plus tan C. इसका इससे रिलेटेड नहीं है, थोड़ा डिफरेंस है। तीनों का पहले प्लस कर दो और तीनों का प्रोडक्ट को घटा दो, tan A tan B tan C, और अपॉन, अपॉन मतलब बटा में है ना, वन माइनस दो दो गो का प्रोडक्ट करेगा, tan A into tan B minus tan B into tan C.
और minus tan C into tan A. यही होता है tan A plus B plus C का फॉर्मूला। जल्दी कीजिए। आज कितना तारीख है? तो हम लोग sine A plus B plus C, cos A plus B plus C और tan A plus B plus C का फॉर्मूला पढ़ लिए। अब कुछ विद्यार्थी को ये मन में आ रहा होगा कि सर हम लोग जो ये फार्मूला पढ़ रहे हैं उसका यूज़ क्या है। अब बाबू इसका यूज़ क्या है, हम लोग इसके मदद से, मतलब कंपाउंड एंगल के फार्मूला के मदद से हम लोग साइन 15 डिग्री के मान को अब निकाल सकते हैं। इसके पहले हम लोग निकाल सकते थे, जानते हैं नहीं ना जानते हैं, साइन 30, 45 है ना, 90 या उसके जो भी मल्टीपल है उसके अकॉर्डिंग हम लोग निकाल सकते थे। 15 डिग्री का मान नहीं जानते थे, 75 डिग्री का मान नहीं जानते, अब ये सबको निकाल सकते हैं। जैसे कोई कहेगा साइन 15 डिग्री बराबर व्हाट, तो आप सोचो कि हम लोग साइन 15 डिग्री को लिख सकते हैं साइन 45 डिग्री माइनस 30 डिग्री, 45 डिग्री माइनस 30 डिग्री, बोलो लिख सकते हैं आ? और उसके बाद साइन ए माइनस बी के फॉर्मूला को ऑपरेट कर देंगे तो हो जाएगा साइन ए इंटू कितना कॉस बी और माइनस कॉस ए इंटू कितना साइन बी। बताओ अब तो इस सब का वैल्यू हमको आता है, ये तो टेंथ क्लास में भी पढ़े, ये वन बटे रूट टू कॉस तीस का मान साइन साठ रूट थ्री बाई टू, वन बटे रूट टू, वन बटे टू। कोई दिक्कत? यहाँ पर कीजिएगा रूट थ्री बटे टू रूट टू और माइनस वन बटे टू रूट टू, क्या हो जाएगा? रूट थ्री माइनस वन बटे टू रूट टू। कोई दिक्कत? बोल भाई, साइन पंद्रह डिग्री का मान आ गया आ? मतलब क्या आया? साइन पंद्रह डिग्री का मान जो आ गया वो आया रूट थ्री माइनस वन बटे टू रूट टू। और एक बार और जानो, जैसे साइन तीस डिग्री का मान कॉस साठ के बराबर होता है, कैसे होता है? तो नाइन्टी में उसको घटा देते हैं। ठीक उसी प्रकार से साइन पंद्रह डिग्री का मान जो होगा वो कॉस पचहत्तर डिग्री के मान के, क्योंकि sine ninety minus theta cos theta, sine ninety minus theta, समझ में आ रहा है? इसे कॉस पचहत्तर का मान निकालना है, कॉस पचहत्तर को लिख देंगे है ना, है ना, कॉस नाइन्टी माइनस पंद्रह और कॉस नाइन्टी माइनस थीटा भी साइन थीटा, मतलब साइन पंद्रह के बराबर, साइन पंद्रह का मान कॉस पचहत्तर के बराबर, कॉस पंद्रह का मान साइन पचहत्तर के बराबर। तो ये एक गो निकालेंगे दो गो काम हो जाएगा, इससे तो बढ़िया कोई बेनिफिट वाला बात नहीं ना, है ना। अगला देखिए, अगर उसी प्रकार से कॉस कहेगा आपको पंद्रह डिग्री का मान निकालने, और नो डाउट आप कोई कहेगा सर कॉस पचहत्तर का मान हम लोग क्या पैंतालीस प्लस तीस करके नहीं निकाल सकते हैं, निकाल लीजिए, खुशी से निकाल लीजिए, यही मान आएगा। पचहत्तर को आप लिख सकते हैं पैंतालीस प्लस क्या तीस, कॉस ए प्लस बी का फॉर्मूला लगा दीजिएगा, cos A into cos B minus sine into, यही आएगा, कुछ अलग नहीं आएगा। कॉस पंद्रह का मान अगर कहेगा तो देखो यहाँ पर भी कॉस पंद्रह को, यहाँ पर कॉस पंद्रह डिग्री को हम लोग कॉस पैंतालीस माइनस कितना तीस लिख सकते हैं। तो क्या है सर, क्या बार बार पैंतालीस माइनस तीस लिख रहे हैं, हम लिख देंगे साठ माइनस पैंतालीस लिख ले, वही आएगा, वो लिख के दिखा दे लो, कुछ अलग रहना चाहिए ना। माइंड को कभी आप संकीर्ण करके नहीं रखिए कि हाँ यह लिखेंगे तो आएगा, साठ माइनस पैंतालीस लिखेंगे तो नहीं आएगा, आएगा साठ में से पैंतालीस घटाते वो भी पंद्रह डिग्री होता है। लगाओ कॉस ए माइनस बी का फॉर्मूला क्या होता है, cos A, cos A into cos B, सही है, अब plus sine A, sine A into sine B, कोई दिक्कत? कॉस साठ का मान साइन तीस, वन बाई टू, इसका मान वन बाई रूट टू, और साइन साठ का मान रूट थ्री बटे टू और वन बटे कितना? रूट टू। क्या आ गया? वन बटे टू रूट टू और प्लस रूट थ्री और बटे टू रूट टू। एलसीएम ले ले, आ जाएगा रूट थ्री प्लस वन बटे टू रूट टू। बताओ, यहाँ पर कॉस पंद्रह डिग्री का मान आ गया कितना? रूट थ्री प्लस वन बटे टू रूट टू, और जो कि साइन पचहत्तर डिग्री के मान के। एक बात आपको मैं बता देता हूं, निकालने के लिए तो आना ही चाहिए, लेकिन ये सब वैल्यू याद भी होना चाहिए। अगर आपसे कोई पूछ दे साइन पंद्रह डिग्री का मान, तो आप ये नहीं बोलिए रुक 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 निकाला ही हो, डायरेक्ट बोलना है साइन पंद्रह का मान रूट थ्री माइनस वन बटे टू रूट टू, वो कॉस पचहत्तर के वैल्यू के बराबर। जब भी कोई बड़ा एंगल पूछे तो उसको छोटा में कन्वर्ट कर लेंगे। जैसे कॉस पचहत्तर पूछेगा, अच्छा कॉस पचहत्तर वो साइन पंद्रह के बराबर होगा, साइन पंद्रह को याद रखना। अच्छा, इसको भी याद रखने का तरीका साइन और कॉस में छोटा एंगल की बात कर रहा हूं, बड़ा एंगल में लागू नहीं। साइन पंद्रह का मान रूट थ्री माइनस वन बटे टू रूट टू आया तो कॉस पंद्रह का मान रूट थ्री प्लस वन बटे टू रूट टू आया। साइन निगेटिव लिया, कॉस पॉजिटिव, कब? पैंतालीस से छोटा एंगल, पैंतालीस से बड़ा पे नहीं। आप कहेगा सर आप बता दिए साइन निगेटिव लिया और कॉस पॉजिटिव लिया, देखिए यहाँ साइन पचहत्तर है पॉजिटिव ले लिया और कॉस पचहत्तर है निगेटिव ले लिया, तो छोटा एंगल। बात समझे? कोई दिक्कत? नोट कीजिए, जल्दी कीजिए। आपको टेन पढ़ने का भी वैल्यू निकाल के दिखाते हैं। पर गर्मी खूब पड़ेगा यार, अभी से ही मौसम विभाग बहुत चेता रहा है। और इस बार आसमान से गिरेगी आग। आग लिख रहा है फरवरी माह में ही इतना गर्मी आ गया, मार्च अप्रैल तक लू चलने लगेगा। चली बाट से। तो डरा रहा आदमी को अब ये से, ऐसे से एसी उसी खूब बिक जाएगा, कूलर सब। <laughs> ऐसे एक बार डरा देता है, दो दिन ठंडा करने लगता है, बस बॉयलर हीटर पूरा बिकने लगता है, कंबल स्वेटर। ठंडा में तो दुकान वाला मंगाता है खूब ठंडा करे, स्वेटर जैकेट सब हमारे बिक ना, इनके सोचो ठंडा ही नहीं करेगा बेचारा का जो सवाल लाया वो फंस जाएगा सब। क्या खरीदेगा लोग स्वेटर जैकेट कंबल।
अभी तो बहुत सारा बचवा नहीं पढ़ रहा है, देख रहे हैं एडमिशन जो ले लिया वो भी नहीं पढ़ने आ रहा है। काय नहीं आ रहा है? और लग रहा है अभी ट्वेल्थ सर थोड़ा पढ़ा रहे हैं, अब बाद में ट्वेल्थ में यही सब चीज कभी कहीं जरूरत पड़ जाएगा, साइन ए प्लस बी का फार्मूला, कहेगा सर नहीं समझे, इलेवेंथ नहीं पढ़, नहीं पढ़े सर, हो जाएगा उसका। एगो तो पढ़ा नहीं, जब पढ़ने का कुछ कुछ मौका मिल रहा है तो अभी भी वो भाग ही रहा है। भागो ना, कितना भागेगा, एग्जामिनेशन से कहाँ भागेगा, जिंदगी से कहाँ भागेगा। जिस समय कंपटीशन की दुनिया में जाएगा, एक नंबर दो नंबर के लिए छटेगा ना, तब समझ में आएगा। अभी कल फोन कर लेते वो भगना राम के, बोला दौड़ तो ग्रुप डी में निकलिए गया, क्या करे, कट ऑफ जो उठा लिया बहत्तर से, हमारा इकहत्तर या सत्तर पॉइंट फाइव है। <laughs> जब एक नंबर आधा नंबर के लिए नौकरी से लोग छट जाता है, उस समय आप पछतावा होता है कि काश एगो चीज और कुछ पढ़ लिए होते, एगो क्वेश्चन और सही हो जाता था, हमारे एकदम रिजल्ट, नौकरी पक्का था। अरे सही हो जाता तब ना। ये कंपटीशन है। अभी तो लोग भाग रहा है, भागो, भाग के जाओगे कहाँ? जिंदगी में तो संघर्ष आपको करना ही पड़ेगा। अभी भाग रहे हो तो बाद में इतना भागोगे कि भागते भागते थक जाओगे, है ना, स्टेबिलिटी ना मिलेगा। प्राइवेट सेक्टर वाला देखते हैं ना भाग दौड़ कितना है। अरे आगे लिख लिया, ये नीचे करे, चलो जल्दी करो जल्दी करो। अब अगला देखिए, साइन पंद्रह डिग्री का मान बराबर वाट। दो तरीके इसके हो सकते हैं, एक तो साइन बटे कॉस करके, साइन पंद्रह बटे कॉस पंद्रह करके, उसके लिए साइन पंद्रह और कॉस पंद्रह का वैल्यू आना चाहिए। दूसरा तरीका हो सकता है कि टाइन पंद्रह को भी हम लोग पैंतालीस माइनस तीस लिख ले और टाइन ए माइनस बी के फॉर्मूला को लगा दे, दोनों से सेम चीजें आएगी, अलग नहीं आएगी। ऊपर करें, अरे पीछे लिख लिया।
धुन बड़ा बढ़िया बनाया, गाड़ी वाला आया घर से कचरा निकाल, लेकिन कचरा निकालवे नहीं करता, रोड पर फेंक देता है। घर से निकालता है लेकिन वो गाड़ी में नहीं देगा, रोड पर फेंक देगा। चलो इसको देखो, यहाँ पर टेन पंद्रह डिग्री है, है ना? दोनों तरीका से हम लोग करके देख लेते हैं। एक साइन पंद्रह बटे कितना, कॉस पंद्रह। तो इसके लिए साइन पंद्रह का भी वैल्यू चाहिए और साइन पंद्रह का मान हम लोग अभी पढ़े रूट थ्री माइनस वन बटे टू रूट टू, और इसका मान रूट थ्री प्लस वन बटे two root two, right? Two root two, two root two आ गया कितना, रूट थ्री माइनस वन बटे रूट थ्री प्लस वन। इसको हम लोग ऐसे नहीं छोड़ेंगे, कंजुगेट करेंगे, रूट थ्री माइनस वन और root three minus one, conjugate ऐसे करते हैं, अपोजिट साइड्स। कंजुगेट करने पर ऊपर ए प्लस बी का होल, ए माइनस बी का होल स्क्वायर आ गया, सही है। नीचे a plus b a minus b, root three का स्क्वायर और माइनस वन का square, right. A minus B का होल स्क्वायर मतलब a square plus b square minus two a b, two into root three into one, सही है। और इसका हो जाएगा थ्री माइनस वन, घटाओ क्या आ जाएगा चार, हो जाएगा four minus two root three अब बटे टू, टू कॉमन ले ले, टू माइनस रूट थ्री अब बटे टू, टू से टू कैंसिल हो गया। अरे हुआ भाई, रिजल्ट मेरा क्या आ गया, टू माइनस रूट थ्री आ गया। एक उपाय और भी था, और दोनों तरीका हम लोग कर लेते। एक और था कि टेन पैंतालीस डिग्री को हम लोग लिख सकते थे टेन तीस माइनस तीस करें, टेन हम लोग लिख सकते थे पैंतालीस माइनस तीस, पैंतालीस माइनस तीस, सही बोले आप लोग। उसके बाद टेन ए माइनस बी का फॉर्मूला लगा देते, किसका फॉर्मूला, टेन ए माइनस बी का लगा देते। टेन ए माइनस बी मतलब टेन ए और माइनस टेन बी, सही है, upon one plus tan A, tan A मतलब टेन पैंतालीस और इंटू टेन तीस कर सकते हैं। टेन पैंतालीस का मान क्या होगा बताओ, आए वन, सब लोग जानता है, जानता है ना, वन और माइनस वन बटे कितना रूट थ्री, टेन तीस का मान one plus one into one बटे रूट थ्री। अगर मैं एलसीएम ले लूं तो आ जाएगा रूट थ्री माइनस वन बटे कितना रूट थ्री, और ये हो जाएगा रूट थ्री प्लस वन बटे कितना root three, root three root three cancel हो गई, रूट थ्री माइनस वन बटे कितना रूट थ्री प्लस वन। इसको फिर ये तो यही चीज आ गया ना, यहाँ के बाद तो सेम प्रोसेस करना, जो इसमें किए थे। यहाँ भी रूट थ्री माइनस वन अब बटे रूट थ्री माइनस वन से क्या कीजिए ऊपर मेरा आ गया रूट थ्री माइनस वन का होल स्क्वायर, नीचे आ गया रूट थ्री का स्क्वायर और माइनस वन का स्क्वायर। ये हो जाएगा three plus one minus two root three, अब बटे कितना? थ्री माइनस वन। फिर वही कहानी हो गया, four minus two root three, अब बटे कितना? टू टू कॉमन ले लीजिए, टू माइनस रूट थ्री, अब बटे कितना? टू, कैंसिल हो गया, आ गया टू माइनस रूट थ्री, आ गया दोनों से। अच्छा पैंतालीस लिख दिए, सॉरी सॉरी गलत बात लिख दी है, टेन पंद्रह डिग्री। चलिए दोनों तरीका में से कोई भी तरीका से का, से आप मान टेन पंद्रह डिग्री का निकाल सकते और जो टेन पंद्रह का मान होगा वो कॉट पचहत्तर डिग्री के बराबर होगा, क्योंकि tan ninety minus theta cot theta. लिखे जल्दी जल्दी लिखे, आ रहे हैं थोड़ा सा पानी पी के। चलो।
चलो आगे बढ़ते हैं। मतलब टेन पंद्रह डिग्री का जो वैल्यू आया, मतलब टेन पंद्रह डिग्री का जो मान आया वो आ गया two minus root three, two minus root, जो कि कॉट पचहत्तर डिग्री के मान के बराबर है। टेन पंद्रह डिग्री का मान टू माइनस रूट थ्री जो कि कॉट पचहत्तर डिग्री के मान के इसी प्रकार से हम लोग कॉट पंद्रह डिग्री के मान को भी कैलकुलेट कर सकते हैं। इसके कॉट पंद्रह क्या आएगा मालूम है? टू प्लस रूट थ्री आएगा। ये ऐसा क्यों? जैसे कॉट पंद्रह होगा तो कॉस बटे साइन होगा, तो ये ऊपर प्लस वाला आ जाएगा नीचे, तो ऊपर नीचे हम लोग प्लस वाला से करेंगे गुना, स्क्वायर होगा तो ये ए प्लस बी का होल स्क्वायर होगा, A square plus B square plus two A B. सोच के देखिए क्या सही बोल रहा है ना? तो कॉट पंद्रह डिग्री का मान क्या आ जाएगा प्लस में। सिमिलरली अब लिख देते हैं, सिमिलरली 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 मतलब उसी प्रकार से अगर कॉट पंद्रह डिग्री का मान कहेगा ये हो जाएगा टू प्लस रूट थ्री, और जो कि टेन पचहत्तर डिग्री के मान के, जो कि टेन पचहत्तर डिग्री के मान के क्लियर। तो कंपाउंड एंगल का यही सब आपको यूज था, हम पंद्रह डिग्री पचहत्तर डिग्री के वैल्यू को हम लोग जान पाए। अब देखिए एक होता है formula to transform sum और डिफरेंस इनटू प्रोडक्ट में। Formula to transform sum और डिफरेंस इनटू किसमें? प्रोडक्ट में, या प्रोडक्ट इनटू सम और डिफरेंस लिख सकते हैं। देखिए।
जो कंपाउंड एंगल का जो हम लोग फार्मूला पढ़े हैं उसी पर आधारित फार्मूला है। एक नाम सुना होगा CD formula, sine C plus sine D. कितने लोग सुना है? हाँ, बहुत बढ़िया, दो तीन चार लोग तो कम से कम सुना है, आप लोग नहीं सुने। चलिए कोई बात नहीं। उसका नाम क्या है देखो, लिख लिया, ये सब आगे बढ़े, हेडिंग लगाएगा आप लोग, formula, formula to transform, transform product into, product into sum और difference. Formula to transform product into sum और डिफरेंस, मतलब जो जब दो ट्रिग्नोमेट्रिकल फंक्शन प्रोडक्ट में दिया हुआ है तो उसको समेशन और डिफरेंस के रूप में कैसे ट्रांसफॉर्म करेंगे। ट्रांसफॉर्म करना मतलब बोल भाई बदलना, ट्रांसफॉर्म करना मतलब, चलो हम लोग यहाँ पर लिखेंगे बी नाउ डाइट, इसलिए लिखेंगे क्योंकि ये चीजें पढ़ चुके हैं, तो बी नाउ डाइट हम लोग जानते हैं। क्या जानते हैं? पहला फॉर्मूला जानते हैं साइन ए प्लस बी का। हम लोग जानते हैं sine A into cos B आ plus cos A आ इंटू कितना sine B. Sine A minus B का फॉर्मूला हम लोग जानते हैं, साइन ए माइनस बी का sine A into cos B minus cos A into कितना sine B. Cos A plus B का फॉर्मूला जानते हैं, कॉस ए प्लस बी का cos A into cos B, हाँ minus sine A into sine B, सही है। और कॉस ए माइनस बी का फॉर्मूला जो कि अभी हम लोग पढ़ चुके हैं तो ये जानते हैं, लिख रहे हैं cos A into cos B plus sine A into sine B, सही है। इसको इक्वेशन वन मान लेते हैं, इसको टू मान लेते हैं, इसको थ्री मान लेते हैं, इसको फोर मान लेते हैं। बोलो कोई प्रॉब्लम?
बोलो। नहीं ना, ना जानते हैं ना। अब देखो हम लोग इसका टॉपिक का हेडिंग लगाए formula to transform product into sum और डिफरेंस। मतलब जब दो ट्रिग्नोमेट्रिकल फंक्शन प्रोडक्ट में है तो उसके समेशन और डिफरेंस में कैसे ट्रांसफॉर्म करेंगे। यहां पे चार इक्वेशन एक तरह से बनाए या चार फॉर्मूला है। पहले दो गो को लेके चलेंगे, अगर वन और टू को जोड़ेंगे तो एक फॉर्मूला निकल जाएगा, वन और टू को घटाएंगे दूसरा फॉर्मूला निकल जाएगा, टू और थ्री, थ्री और फोर को जोड़ेंगे तीसरा फॉर्मूला निकल जाएगा, और थ्री में से फोर को घटाएंगे चौथा निकल जाएगा। इसी से उसको निकालेंगे कैसे, देखिए। अब हम लोग यहां पर लिखते हैं one plus two we get, इसका मीनिंग समझ गए होंगे। समीकरण वन और टू को जोड़ने पर, समीकरण को जोड़ने आता है ना, समीकरण को जोड़ते हैं तो लेफ्ट हैंड साइड को लेफ्ट हैंड साइड के साथ और राइट हैंड साइड को सीधे जोड़ते हैं। बचपन में सीखा होगा तुम लोग। यहां पर देखो हम लोग कर सकते हैं साइन ए प्लस बी, ध्यान देगा, बराबर जो हम लोग पढ़े हैं sine A into cos B plus cos A into कितना साइन बी, और साइन ए माइनस बी बराबर हम लोग पढ़े हैं साइन ए इंटू कितना cos B, sine A into कितना कॉस बी और माइनस कॉस ए इंटू कितना साइन बी। अब जोड़ेंगे, क्या करेंगे, शुरू में ही दिखे one plus two, one plus two, सही है ना, थोड़ा ऊपर कर लिए, दिख रहा है ना सबको। जोड़ने पर साइन चेंज नहीं होता, ये मालूम है ना कि नहीं मालूम है? मालूम है, सब लोगों को मालूम। ये कैंसिल होगा, क्या यहां पर आ गया, यहां पर आ गया साइन ए प्लस बी और plus sine A minus B बराबर ये आ गया टू साइन ए और इंटू कितना कॉस। यही फॉर्मूला लिखेंगे, इसको हम लोग लिख सकते हैं कि two sine A into cos B बराबर आ गया मेरा sine A plus B, sine A plus B और प्लस साइन ए माइनस। कोई दिक्कत तो बोलिए, कोई दिक्कत इसमें? क्यों नाम पर आप formula to transform product into sum और डिफरेंस, यहां पर दो गो ट्रिग्नोमेट्रिकल फंक्शन प्रोडक्ट में है, उसको समेशन में कन्वर्ट कर दिया। ये देखो समेशन है ना, समझ में आया? अरे बोल भाई कम से कम। आया सबको समझ में? तो हम लोग इस, इसको एक फार्मूला के तौर पर याद रखेंगे। Two sine A into cos B two sine A into sine A plus B plus sine A minus. लिखिए। Trigonometry पढ़ने में ऐसे भी मज़ा आता है, ध्यान से अगर चीज़ों को पढ़े या क्वेश्चनों बनाने में आनंद लगता है, लेकिन कुछ बकलोलन के बहुत मुश्किल, उसको लगता है कि ये सब क्या है। मैथ एक ऐसा सब्जेक्ट है जिससे आपको लगाव हो जाएगा ना, बड़ा आनंद होगा। रट्टा नहीं मारना, बैठ के रट रहे समझना। और मैथ की एक खासियत है कि जब बनने लगता है तो लगता और बनाए, जहीं जहाँ पर अटक जाइएगा लगेगा छोड़ दे। हम लोग मैथ जब अपने स्टूडेंट के समय को याद करते हैं, स्टूडेंट पीरियड का लाइफ को, मैथ बनाने बैठ जाते थे ना तो टाइम का पता ना चलता था, बना रहे बना रहे बना रहे बना रहे, आनंद आता था। जहाँ पर अटक गए वहीं पर नींद आने लगे। और दूसरी बात, मैथ के स्टूडेंट को कभी कैलकुलेशन से नहीं डरना चाहिए। कहीं हम बोल देते क्या पढ़ाते मैथ, तो दो चार गो कोई अगल मैथ पढ़ाते डर जाता है, बोले क्या पैसा, मैथ बड़ा कठिन। लड़कियाँ लोग तो और ज्यादा डरती है। कहीं कोई पार्टी फ़ंक्शन में गए हुए हैं, कोई कोई परिवार में लोग भेटा जाते हैं, तो मैडम भी रहती है, इंट्रोड्यूस कराती है, क्या करते हैं, तो हम कहते हैं टीचर हैं, कौन सा सब्जेक्ट पढ़ाते हैं, मैथ। मैथ पढ़ाते चाहता है एक बार, बोले क्यों ऐसा चाहे, ना ना मैथ से तो हमको बड़ा डर लगता है, अभी भी मैथ से पंगा ना लेते। हम कहले तो हमसे भी पंगा ना लीजिए। चले पता ना लोग क्या, हमको तो बड़ा आनंद आता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए हम ए वन प्लस टू किए, एक रिज़ल्ट आ गया, वन माइनस टू कीजिए दूसरा रिज़ल्ट आ जाएगा, करके देखिए। अब हम लोग वन माइनस टू करते हैं, मतलब समीकरण एक में से समीकरण दो को घटाते, घटाइए, लिखकर ही घटाइए। Sine A plus B, sine A plus B बराबर साइन ए इंटू कितना कॉस बी, और प्लस यहाँ पर हो जाएगा कॉस ए इंटू कितना साइन बी।
और साइन ए माइनस बी बराबर यहाँ पर साइन ए इंटू कितना? कॉस बी माइनस यहाँ पर कॉस ए इंटू कितना? साइन बी सही है? अगर मैं घटाऊँगा, आपको मालूम होगा कि घटाने में साइन चेंज होता है, राइट? नीचे साइन चेंज मतलब पहले इसका साइन प्लस था हो गया, इसका साइन पहले प्लस था हो गया, इसका साइन माइनस था हो गया तो कौन वाला कटेगा? ये वाला, ये ना कटेगा। यहाँ पर देखो मेरा रिज़ल्ट आ गया, क्या आ गया? साइन ए प्लस बी और minus sine A minus B. क्या रिज़ल्ट आ गया? ये तो दोनों प्लस हो गया, मतलब आ गया टू कॉस ए और इंटू कितना? साइन बी। मतलब मेरा फिर ये रिज़ल्ट आ गया two cos A into sine B बराबर आ गया कितना? Sine A plus B, sine A plus B और माइनस साइन ए माइनस। देखो इसमें भी थोड़ा सा फार्मूला को याद रखने का एक तरीका है। क्या तरीका है मैं आपसे शेयर कर रहा हूं। क्या इसका तरीका है? अगर two sine A into cos B है, two sine A into cos B है तो वो प्लस में है, और two cos A into sine B minus में। और कोई अंतर? पहले साइन आ गया two sine A into cos B, तो sine A plus B plus sine A minus B, two cos A into sine B, sine A plus B minus sine A. समझ में आई बातें? बोलो। तो मात्र अभी पहला और दूसरा को जोड़े और घटाए तो दो को मिल गया। अभी तीसरा और चौथा बाकी है, उसको भी जोड़ेंगे तो एक फॉर्मूला मिल जाएगा, घटाएँगे तो एक और मिल जाएगा। तो टोटल चार गो से चार गो फॉर्मूला प्राप्त कर लिए, नया फार्मूला, रिलेशन, आइडेंटिटी। होली कितने तारीख से? आठे मार्च से होली, बड़ा सवेरे होली आ रहा है। अच्छा कोई बात नहीं। हम्म पांच को संडे है, मतलब आप विचार बना रहे हैं कि चार तक छुट्टी दे दीजिएगा आपसे सैटरडे पढ़ा के। हम सब आपकी भावनाओं को हम अच्छी तरीका से समझते हैं, दस साल से तो यही समझ रहे हैं, बारह साल से।
स्टूडेंट जैसे लगता है ना कि कैद करके जेल में है ना, छुट्टी मिलता है कि उड़ता है ना। लगता है कि बॉर्डर पर लड़ाई कर रहा था, अब छुट्टी मिल गया, घर जाए लगे। इतना तो बेचारा वो लोग खुश नहीं होता हुआ जितना तुम लोग खुश होता। और अब होली खेलने का समय रहा। अब तो भाई पहले लोग कहता था बुरा ना मानो होली है, अब तो कहता है कि होली है बुरा मान जाएँगे। नहीं भाई, क्या अब रंग उंग खेलने का समय है, किसी को रंग ज्यादा दे दीजिए, कुछ कर दीजिए, तुरंत लड़ाई झगड़ा हो जाता। बढ़े आगे। चलिए अब थ्री और फोर की हम लोग बात करते हैं। किसका लिख लिया था ना, पर करें थोड़ा। चलिए अब यहाँ पर आप लोग लिखिएगा थ्री प्लस कितना फोर बी गेट। समीकरण तीन और जो चार को जोड़ रहे हैं। समीकरण तीन मेरा क्या था, cos A plus B, cos A plus B बराबर था कॉस ए इंटू कितना कॉस बी, और माइनस यहाँ पर साइन ए इंटू कितना साइन बी, सही है। और कॉस ए माइनस बी बराबर क्या था, यहाँ पर था कॉस ए इंटू कितना कॉस बी, और प्लस यहाँ पर साइन ए और इंटू कितना साइन बी, सही है। इसको अगर हम लोग जोड़ेंगे, क्या करेंगे जनाब, जोड़ेंगे, जोड़िए, जोड़ने पर साइन चेंज नहीं होता, ये कैंसिल हो जाएगा, आ जाएगा मेरा कितना कॉस ए प्लस बी और प्लस कॉस कितना ए माइनस बी, यही होगा ना, cos A plus B plus cos A minus B बराबर हो जाएगा टू कॉस ए इंटू कितना कॉस। तो एक रिजल्ट और मेरा मिल गया, इसको इस रिजल्ट को हम लोग इस प्रकार से याद रखेंगे, two cos A into cos B बराबर यहां पर हो जाएगा कितना कॉस ए प्लस बी और plus cos A minus B, cos A plus B plus cos A minus two cos A into cos B बराबर। अगला काम देखिए हम लोग करेंगे, तीन में से चार को घटाएंगे, घटाइए, तीन में से चार को घटाइए, यहां पर हो जाएगा कितना, कॉस ए प्लस बी बराबर ये हो जाएगा cos A into cos B और minus sine A into sine B, सही है, और cos A minus B, cos A minus B बराबर ये हो जाएगा कितना, cos A into cos B और प्लस यहां पर हो जाएगा साइन ए इंटू कितना, साइन बी। अगर हम लोग क्या करेंगे, घटाएंगे, घटाने पर साइन चेंज हो जाता है, ये माइनस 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 ये कैंसिल होगा, बचेगा हमारा cos A plus B, cos A plus B और minus cos A minus B बराबर negative of minus two sine A into sine B. अब इसी को डाइजेस्ट करने के लिए अगर हम लोग two sine A into sine B में करूं तो निगेटिव साइन को इधर लाएंगे, तो निगेटिव को इधर लाएंगे तो ये वाला पॉजिटिव हो जाएगा, ये वाला मतलब उल्टा आ जाता है, कॉस ए माइनस बी और minus cos A plus B, cos A minus B और माइनस कॉस ए प्लस बी। चलिए नोट कीजिए, ये चार फार्मूला से हम मुझे चार फार्मूला मिला। क्या भाई मिला ना? कहिएगा सर सीडी फार्मूला की बात की है और सीडी फार्मूला आप लोग बताए नहीं, अभी बता रहे जस्ट। अब ये जो चार गो प्राप्त हुआ ना, इससे पुनः हम चार गो और प्राप्त कर सकते हैं, इसी रूप का रहेगा। अगर ये याद रहेगा तो आपको वो भी याद रहेगा। हो गया, अरे आगे चलिए देखिए, अगर कहिएगा तो ये चारों फार्मूला को एक साथ हम लोग लिख देते हैं। लिख दे क्या? हाँ? समरी के तौर पे पर लिख लिया था, के फिर तो लिखबे करेंगे, लिख देते हैं। चलिए, हेंस, हेंस मतलब इस प्रकार। पहला फार्मूला क्या पर है? पहला पर है two sine A into cos B. लिखिए ना, जितना लिखिएगा याद हो जाएगा तुरंत। आजकल के बच्चा लिखता ही नहीं है, कहता सर पीडीएफ दे दीजिए। एगो ट्रेंड चल गया है, पीडीएफ दे दीजिए। वो मोबाइल में पीडीएफ ऐसे रह जाता है। इसी कारण से बच्चे की क्वालिटी घट रही है। उसको याद है, जितना बार लिखिएगा चीजें स्पष्ट हो जाएगी। साइन ए प्लस बी और साइन कितना ए माइनस। देखता हमारा स्मार्ट बोर्ड है फिर भी लिख के पढ़ाते हैं। हम चाहे तो टाइप करा के पीडीएफ आ रहे हो, ऐसे बक दे, वैसे होगा। तुम समझोगे कि टीचर कैसे लिख रहे हैं, नहीं लिख रहे हैं। आ टू कॉस ए इंटू कितना साइन बी अगर रह गया तो बस खाली माइनस हो जाता है। साइन ए प्लस बी और माइनस साइन कितना ए माइनस बी, है ना। और two cos A into cos B रह गया, two cos A into cos B तो हो जाएगा कितना कॉस ए प्लस बी और plus cos A minus B, right. और यही चीज रह गया टू साइन ए इंटू कितना साइन बी, तो आ गया cos A minus B, cos A minus B minus cos A plus B. ये दूसरा फॉर्मूला था, ये तीसरा था और ये याद रखने का तरीका देखो, अगर साइन इंटू कॉस बी रहेगा तो बीच में plus, cos into sine B है तो माइनस। अगर समान रह गया कॉस इंटू कॉस बी तो दोनों कॉस में होगा, और साइन इंटू साइन बी तो दोनों कॉस में। फर्क क्या, कॉस इंटू कॉस बी में यहाँ प्लस और जबकि इसमें माइनस, और ये वाला पहले आ जाता है ना। चलिए, इस, इसका नाम क्यों पड़ा formula to transform product into sum और डिफरेंस। इसमें दो ट्रिगोनोमेट्रिकल फंक्शन किसमें था, प्रोडक्ट में न था, प्रोडक्ट में उसको या तो समेशन में, ई मत समझना ये एंगल, एंगल से नहीं, ट्रिगोनोमेट्रिकल फंक्शन ये समेशन में या डिफरेंस में क्या हुआ, कन्वर्ट। अब हम उल्टा पढ़ेंगे कि अगर दो ट्रिगोनोमेट्रिकल फंक्शन समेशन या डिफरेंस में रहेगा तो उसको प्रोडक्ट में कैसे चेंज करेंगे। देखिए कैसे चेंज करेंगे, ऊपर करें इसको।
हेडिंग लगाएंगे हम लोग formula, formula to transform, formula to transform, formula to transform sum और difference, formula to transform sum और difference into product, into product. हाँ उल्टा, वहां पर प्रोडक्ट से था सम और डिफरेंस में, यहां पर सम और डिफरेंस से है प्रोडक्ट में। क्लियर? बढ़े आगे। चलिए इसी फॉर्मूला को हम फिर लिखेंगे, लिखेंगे बी नाउ डाइट में, पर कर देना। चलिए हम लोग लिखेंगे क्या, बी नाउ डाइट हम लोग जानते हैं, क्या जानते हैं? पहला हम लोग जानते हैं कि अगर उल्टा खाली लिखेंगे साइन ए प्लस बी और plus sine A minus B अगर रहता है तो फॉर्मूला मेरा आया था टू साइन ए और इंटू कॉस बी, राइट। देखिएगा आराम से। दूसरा हम लोग जानेंगे कि अगर साइन ए प्लस बी और माइनस रह गया था साइन ए माइनस बी, तो ये आ गया था टू कॉस ए इंटू कितना साइन बी, राइट। तीसरा, तीसरा अगर कॉस ए प्लस बी और plus cos A minus B, cos A plus B plus cos A minus B, तो आ गया था टू कॉस ए इंटू कितना कॉस बी। और चौथा है ना कॉस ए माइनस बी, चाहे इसको ऐसे ही रखिए, कॉस ए प्लस बी और minus cos A minus B था, तो ये फॉर्मूला आ जाएगा माइनस में minus two sine A into sine B, सही है। अरे इन माइनस आएगा तो ये अपने, ठीक है ना, E N N P minus N. आप देखो इसी में क्या करो तुम, क्या करो तुम, मान लो लेट ए प्लस बी बराबर टू सी मान ले एंड ए माइनस बी बराबर डी मान ले, ऐसा मान सकता है, मैं मान लिया ए प्लस बी बराबर सी, ए माइनस बी बराबर डी, तो बताओ क्या तुम इससे ए का मान निकाल सकते हो?
नहीं निकाल सकते। अरे भाई दोनों को जोड़ देंगे, बी बी कट गया, टू ए बराबर सी प्लस डी, ए बराबर सी प्लस डी बटे टू एंड बी बराबर निकल जाएगा कितना, सी माइनस डी बटे टू। अरे बी निकालना है तो घटा देंगे, घटाएंगे तो ए कट जाएगा, ई टू भी हो जाएगा, सी माइनस डी आएगा या नहीं? तो जनाब जो आपने ए माइनस बी, जो आपने A minus A plus B को सी माना और ए माइनस बी को डी माना, तो ए का मान सी प्लस डी बटे टू आ गया, बी का मान सी माइनस डी बटे टू आ गया, तो यही ऊपर वाला फार्मूला कन्वर्ट कर जाएगा सी डी फार्मूला में, कुछ वो अलग नहीं है। देखो अब ये फार्मूला कन्वर्ट कर जाएगा आपका, क्या कन्वर्ट कर जाएगा सोच के देखो, ये हो जाएगा साइन सी और प्लस साइन डी होगा, क्योंकि ए प्लस बी के स्थान पे की रखेगा सी, ए माइनस बी के स्थान पर की रखेगा डी, तो ए के स्थान पर की आ जाएगा, अरे बोल ना रे भाई बात, सी प्लस डी बटे टू, अब बी के स्थान पर की आ जाएगा। समझ में कुछ आया? ये फार्मूला कन्वर्ट कर जाएगा सी डी फार्मूला, क्योंकि सी और डी के रूप में रहता है तो हम उसको कहते हैं सी डी फार्मूला है, सी डी फार्मूला है। अब सी और डी माने हैं तब ना, हमारा मन करेगा एम और एन मान लेंगे तो कहेगा एम एन फार्मूला है क्या, तो मानने पर है। लेकिन जनरली बुक में भी हर एक राइटर सब लोग सी और डी माने हैं, मैं भी मान लिया सी और डी, हम एम और एन को उल्टा मान ले, कहेगा एम एन फार्मूला बता, कहेगा, एम एन कौन सा नहीं देखे कहीं। बात देखिए ये, ये, ये किसमें कन्वर्ट करेगा बताओ, ये हो जाएगा साइन सी और माइनस साइन डी, किसमें हो जाएगा two cos C plus D बटे two into sine C minus D बटे टू होगा। ये बताओ किसमें हो जाएगा, कॉस सी और प्लस कॉस डी बराबर two cos C plus D बटे two into cos C minus D बटे टू, सही ना। और ये किसमें कन्वर्ट कर जाएगा, कॉस सी और माइनस कॉस डी बराबर, देखो ये जाएगा minus two sine C plus D बटे टू और into sine C minus D बटे टू। अब कोई कोई बुक में क्या किया है, इन निगेटिव साइन को डाइजेस्ट करा दिया है, इसमें, इसमें तो कैसे सर, हाँ माइनस कॉमन ले लिया, तो ये हो जाएगा sine minus D minus C बटे टू और साइन माइनस थीटा माइनस था के बोला cos theta, sine minus theta minus cos theta minus minus sine theta, तब माइनस ये बाहर आ जाएगा तो माइनस माइनस क्या करा देगा पल। इसको तुम ऐसे भी लिख सकता है two sine C plus D बटे two into sine C minus C बटे टू।
या ऐसे भी सोचो, यहाँ माइनस कॉमन लेंगे, सी माइनस बाहर फेंक देगा, यही हो गया सी डी फार्मूला। जिसको ये याद रहेगा उसको वो भी याद रहेगा, कोई दिक्कत? तो कंपाउंड एंगल में इतना ही फार्मूला, इससे ज्यादा कोई फार्मूला। चलिए तो आज की क्लास यहीं तक रहने देते हैं, अगले क्लास मल्टीपल। हाँ बोलिए, ये वाला नहीं समझ में आया? आ? देखो देखो, ए प्लस बी बराबर सी है, ए माइनस बी बराबर डी है, इसको समी दोनों को जोड़ दिए, बी बी कट गया, टू ए बराबर हो गया सी प्लस डी, ए बराबर हो गया सी प्लस डी बटे टू। अब समझ में आया? एक बार दोनों को घटा देना तो ये वाला आ जाएगा, नहीं तो ए का मान इसमें रख देना। आया समझ? तो कंपाउंड एंगल का जितना भी फॉर्मूला था लगभग मैंने आपको कंप्लीट कर दिया। अगले क्लास मल्टीपल एंगल पढ़ेंगे जिसमें sine two A, cos two A, tan two A, और जब मल्टीपल एंगल पढ़ लेंगे तो हम लोग 18 डिग्री, साइन 18 डिग्री, 54 डिग्री, 36 डिग्री, 72 डिग्री, साढ़े बाईस डिग्री, साढ़े सात डिग्री, ये सब का वैल्यू कैलकुलेट करेंगे। तो नेक्स्ट क्लास।